हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। बिहार सरकार ने बीपीएससी के थ्रू प्लस टू स्कूलों में बहाली के लिए जो प्रधानाध्यापक के पद हैं, इन स्कूलों में बहाली के लिए आखिरकार नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जैसा कि आप सामने में देख भी पा रहे होंगे कि यहाँ पर आपके सामने नोटिफिकेशन निकला हुआ है। इसमें लिखा हुआ है बिहार सरकार के द्वारा बिहार लोक सेवा आयोग विज्ञापन संख्या जो कि है दो दो हज़ार बाईस शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के कुल छः हज़ार चार सौ इक्कीस पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय नागरिक तथा बिहार राज्य के निवासी उम्मीदवारों से, यानी कि टोटल जो पोस्ट है वो छः हज़ार चार सौ इक्कीस है और केवल ऐसे ही लोग अप्लाई कर सकते हैं जो कि भारत के निवासी हों, भारत के नागरिक हो तथा इसके साथ साथ बिहार राज्य के निवासी हो। यानी कि लंबे समय से आप लोगों ने जो डोमिसाइल की मांग की है, इस डोमिसाइल की मांग को सरकार ने सातवें चरण के शिक्षक नियोजन में स्वीकार कर लिया है। नीचे अगर आप जाएंगे तो आपके सामने यहाँ जूम करके भी दिखा दिया जाता है कि यहाँ पर जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी के सीट है वो टोटल सीट दो हज़ार पाँच सौ इकहत्तर है। इसी तरह से जो महिलाओं की सीट है इसका भी दिया गया है। बाकी जो अन्य कैटेगरी है ये हर एक कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर सीट दिया हुआ है। टोटल सीट जो संख्या है इनकी छः हज़ार चार सौ इक्कीस है। इसी तरह से और भी ध्यान आपको जो देने वाली बात है वो है कि जो वेतन मिलेगा, वेतन मान पैंतीस हज़ार है। यहाँ पर आपके सामने में दिखाई दे रहा होगा कि जो वेतन मान है वो पैंतीस हज़ार है और समय समय पर सरकार द्वारा अन्य भी जो अलाउंस अलाउंसेज है ये दिए जाएंगे आप लोगों को। अब इसके लिए योग्यता क्या क्या चाहिए ये भी आप जान लीजिए। आपको किसी भी यूनिवर्सिटी से, भारत में किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ एमए किया हुआ होना चाहिए। यानी कि एमए की डिग्री आपको हो, होनी ही चाहिए और एमए में भी पचास प्रतिशत अंक तो कम से कम होने ही चाहिए। इसमें जो रिजर्व्ड कैटेगरी के स्टूडेंट हैं इनको पाँच प्रतिशत की छूट दी गई है। इसके साथ साथ बीएड किए हुआ होना चाहिए और इसके साथ आप नीचे में अगर जाकर देखेंगे तो अनुभव भी मांगा गया है। यहाँ देखिए अनुभव का जो कॉलम है जिस पे बहुत ज़्यादा विवाद भी उठा था कि अनुभव की मांग को सरकार नहीं रखे, लेकिन यहाँ पे अनुभव को शामिल किया गया है और अनुभव में कम से कम दस वर्ष की दस वर्षों का अनुभव यहाँ पे डाला गया है। लेकिन यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि आप केवल सरकारी विद्यालय में ही नहीं बल्कि अगर आप प्राइवेट स्कूल में सीबीएसई से जो एफिलिएटेड प्राइवेट स्कूल है इनमें भी अगर बारह साल से आप कंटिन्यूसली पढ़ा रहे होंगे तो ये भी आपका अनुभव काम में आएगा। आपको वहाँ से एक अनुभव प्रमाण पत्र अपना ले लेना है। तो इस तरीके से फॉर्म भरने का डेट जो है ये जारी हो गया है और इसके साथ साथ ही जो परीक्षा होगी ये लिखित परीक्षा के आधार पे होगी, लेकिन कोई इंटरव्यू इसमें नहीं लिया जाएगा। यहाँ पे कुल ये परीक्षा डेढ़ सौ अंकों की होगी जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। और ध्यान रखने वाली बात है कि इसमें निगेटिव मार्किंग भी लागू होगा, यानी कि प्रत्येक गलत उत्तर के लिए आपके जीरो दशमलव दो पाँच अंक काट लिए जाएंगे, यानी कि हर चार गलती पे आपके एक अंक कट जाएंगे।
प्रत्येक क्वेश्चन का एक आंसर, एक अंक दिया जाएगा। परीक्षा जो है आपकी दो घंटों की होगी, कोई भी इंटरव्यू नहीं है। तो अब आप लोग जाके अपना ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। इसी तरह की और भी जानकारी के लिए हमारे चैनल के साथ आप लोग जुड़े रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.